Hello students, you are welcome on my channel. आज हम डिस्कस करेंगे Rambler by Samuel Johnson. Let's start. A twice weekly periodical. Periodical means a paper, paper series. जैसे कि समय समय में कुछ पेपर्स पब्लिश होते रहते हैं। इसकी काउंटिंग है 208 एसेज। इसमें से 4 है बाय Samuel Johnson. पब्लिश हुए थे सेवेंटी, सेवेंटी हंड्रेड फिफ्टीन से सेवेंटी हंड्रेड फिफ्टी टू के बीच में। इसका पब्लिशर कौन था? इसका पब्लिशर था John Penn. The essay treat a great variety of subjects. Subjects like ethics, crime, marriage, education, history etcetera. जो Rambler है एक वीकली पीरियडिकल है जिसमें से ऐसे प्रिंट होते थे, पब्लिश होते जे होते थे। वो उनका सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या था? जैसे कि उनका सब्जेक्ट होता था एथिक्स होते थे, क्राइम होता था, मैरिज होता था, फैमिली लाइफ होता था, education, history etcetera. It is more serious than Tatler and Spectator. जैसे कि टू और ऐसे हैं ऐसे ही जैसे the Tatler and the Spectator. जो Rambler है इन दोनों में से ही एक सीरियस एसे है बाय Samuel Johnson के द्वारा। जब ये Samuel Johnson ने लिखा था तो उनकी वाइफ ने भी इसकी प्रेज की थी, क्योंकि उसने अपने वर्ड में कहा था कि उनको नहीं बिलीव नहीं हो रहा कि Samuel Johnson ने इतना अच्छा लिखा है। This essay was admired by his wife Elizabeth. उनकी वाइफ का नेम था एलिजाबेथ, जिन्होंने इसकी प्रशंसा की थी। एंड आफ्टर थ्री डेज, इसके पब्लिश होने के आफ्टर थ्री डेज उनकी वाइफ एलिजाबेथ की डेथ हो गई थी। शी सेज, उन्होंने इसकी प्रेज में क्या कहा, द Rambler की प्रेज में, she says I thought very well of you before this, but I did not imagine you could have written anything equal to this. उन्होंने कहा कि मैं सोचती थी बहुत अच्छा इससे पहले कि आप इतने अच्छे हो, बट मैंने इमेजिन भी नहीं किया था कि आप इतना अच्छा, उतना अच्छा लिख भी सकते हो उसके बराबर। जितने अच्छे आप हो उससे कहीं ज़्यादा अच्छा आपने लिखा है। तो ये उनकी वाइफ के कुछ वर्ड्स थे। तो ये थी हमारी आज की basic information about Rambler by Samuel Johnson. Thank you for watching.